सासिकाल जी फेसबुक लाइब तुसी देख रहे हूं मेरा नाम है सुनील कटारिया और एसाड़ी बीबीसी पंजाबी दी वेबसाइट है बीबीसी डाट कॉम स्लैश पंजाबी तुसी खबर पड़ रहे हूं काबुल च आर्मी बेस ते अत्वा दी हमला होया ते पंज मौत बीबीसी काबुल ब्यूरो तो साडेनाल आर्या एहमद जई और नूर्गुल शाफक ने रिडे की काबुल तो स्पेशली आये हुए ने दिली दफ्तर देवेच आसी बैटे होया और इना हमलियां दे नतीजे की हो सकते ने आम लोकां देनाल लाल पत्तर कारां दी काबुल देवेच अफगानिस्तान देवेच जिन्दगी के सतरा मुतासर हुं दिया पर बावत हुं दिया है इना अटैक्स नो लेके उस बावत भी गल बात होएगी तो मैता पंजाबी च गल करांगा तो हडे नाल एह हिंदी बहुत बैतर समझ देने बोल देने और असी इना तो हि सब्सक्राइब नो पेंचानगे कि तो हडे तक इना दियावाज पतरकारान दियावाज और आम लोकां दियावाज इना दिया जरीये तो हडे तक पहुंचे बहुत सुवागी तो अड़ा बीबैस पंजाबी सरविस देवेच बीबीसी काबूल तो तुसी आयो मैंनों पता पहले तो नमस्कार आपके विवर्स को ये जो आज का अटेक हुआ है या कल अटेक हुआ था ऐसी बाते अफ़ानिस्तान में एक तरीके से अब आम सी हो चुकी है और वहां पर बलास्ट्स यानि कोई नई गटना नहीं होती कि उसके बारे में लोगों को कुछ ज्यादा खौफ का सामना हो पर पिर भी हर दर्द जो होता है या हर ऐसी गटना होती है जिसमें ज्यादा लोग मारे जाते हैं तो ये एक नेचरल बात है कि लोगों की जिन्दग और जोल्कारानि पर ताफिर करती है तो ये जिन्दगी पर अगर हम देखे तो वहां पर पर ज्यादा थरा आज तो ये मिलिटरी जो बैस है उस पर हमला हुआ है तो कभी कबार यानि ऐसी जगों पे धमाके होते हैं कि वहाँ पर आम लोग ज्यादा रहते हैं तो कई लोगों के जो अपने हैं वो उनको को बेड़ते हैं तो थोड़ी सी उनकी जो मेंटेलिटी है या उनकी जो जहनियत है वो थोड़ी सी परेशान हो जाती है पर एक दो दिन गुजरने के बाद आम सी हालत होती है वहाँ पर नुर्गुल शेफक ते नालाल साधनाल अर्या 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 बतौर फीमेल किस तरह दे मुश्किलां ओदियाने इस तरह दे इलाके देवेश जहां हमेशा डर का महौल रहता है पत्रकार होते हुए और वो भी फीमेल होते हुए किस तरह की परेशानियां होती है आपको आम लोगों को तो होती होती है आपको किस तरह से परेशानियों का सामना करना पड़ता है हम भी पत्रकार है पर हमारा लाइफ भी उन लोगों किस उन से जुड़ा हुआ है कोई सिप्रियेट नहीं है जो आम लोग फील करते हैं वो हम भी फील करते हैं पर वो जो बात यही के जब अज़ फीमिल जर्नलिस्ट जब मैं इस तरह अरिया में जाती हूँ जो वहाँ पर बलास्ट होता है और कहीं लोग जखमी और मरे हुए होते हैं तो मेरे लिए बहुत बहुत ही मुश्किल होता है कि लोग को जब मैं देखती हूँ उसके फैमिली उन लोगों को दुड़ने आते हैं पर कोई नहीं मिलता हूँ लोगों को और वो गंटों गंटों तक आस्पिटल के पीछे रुख जाती है और लिस्ट पढ़ती है कि मेरा बेटा कहा है मेरा पत होता है वह हम शब्द में नहीं बता सकते क्योंकि उसके लिए शब्दी नहीं है कि हम बता दे वो बाते चलो संदेब संवेद नावा भी हूं दिया ने और आम लोकां दी जिन्दगे किस्तानी हागिया सी अपने डैस्क वाल भी तुर दें और सवाल लेने साड़े साथिया तो नुर्कुल खास्ते काबूल दे लोकां दी अफगान दे लोकां दी ओ इलाका जड़ा हमेशा तालिबान दे डर दे वेच रहें दा डर्दा महौल है आम लोकां दी जिन्दगे किस तरह मतासर हूं दिया हो करोनिकल दे दर दे ने रातानों नींद नहीं हूं दी या इस मेलिटिन ग्रूप्स है उनकी जो एक्टिविटीज हैं वहाँ पे ज्यादा होती है तो वहाँ पर लोगों को डर रहता है क्यों नहीं रहता खुसां मसलां जब काबूल की बात हो जो के अफगानिस्तान का दार अलहुकूमत है और वहाँ कैपिटल है और वहाँ पर बादी अब बढ़ चुकी है तो वहाँ पर जब ऐसे दमाके होते है तो लोग ज्यादा तर लोग पहले अगर मैं अपनी गर के बात की बात करूं मैं जब सुबह गर से निकलता हूं तो मेरी मा मुझे दौा करके बेचती है मेरे बहने मेरे लिए वो परेशान रहती है कि मे इसी सूरत हाल में पिर भी अफगानिस्तान में खुसुसां काबल में लोगों को आप देख सकते हैं जो सेनमा जा रहे हैं जो पार्क जा रहे हैं जो खुश्या मना रहे हैं अपनी फैमिलीस के साथ तो ये एक अजीब सी सूरत हाल है जो के काबल और ऐसे लाकों में जैसा क बhoustone गयां पत्रकारदी जुबानी अंदादाल एकाबूल उत्का excited सब्सक्राइब दिए अधुकर परतने तो जिन्दा परतने या मोई परतने खेड़ अटैक लगातार हो रहे ने नुर्गुल आर्या एंबुलेंस पॉंदी गल होवे काल भी एक अटेक हुंदा हफ्ता पहला एक होटल दे वेच फिए अटाइक हुंदा तो लगातार अटैक दे साई दे विच या डर दे साई दे विच लोग जड़े जी रहे ने सरकारी पक कियांदा है, सरकारां इन दे विच इन सारे मामने दे विच सरकारां किते खड़ियाने, सरकारां जड़ियाने, क्या कहते हैं सरकारें? ये बलास्ट के बारे में? ब्लास के बारे में और इस तरह के महाल के बारे में मतलब वो लोगों की जिन्दगी को सुरक्षित रखने के लिए या बेहतर बनाने के लिए क्या कुछ कर रही हैं तो हर हुकुमत चाहेगी कि उसके जो लोग है वो शांती से रहें पर अगर हमें कोई जीने दे हम सब जीना चाहते हैं पर कोई अगर इजाज़त दे जीने के लिए अभी अभी ताज़ा यस्तर देखो जो बिक कान फरांस ता अफगानिस्तान में जो वहाँ पे इंडियस के ह तालिबान और अधर देहिश्त गर्दों को वह सपोर्ट करते हैं अफगानिस्तान बेज़ते हैं ब्लास्ट करने के लिए तो यह सब जानते हैं और यह सब को ये एक रोशन मामला है कि ये बात का आप है तो पीर हकुमत कोشिश ये करती है कि कैसे खरे पर आपको पता है ना कि ये बहुत मुश्किल सा काम है कि अगर कोई अपने आपको मारना चाहो तो उसको कैसे हम रोखे और वाज़ करूं कि पाकिस्तान ने हमेशा कहा है कि नहीं हम इनके पीछे नहीं हैं और हमने हमेशा के लिए जो टर्रेस्ट ग्रॉप है या जो मेलिटन्स है उनके साथ हमने मुकाबला किया है पर यानी हकूमत चाहती है वो उन्हों ने अगर इस पिछले सालों को देखा जाए तो अफ़ानिस्तान ने कई सतों में डिवल्प भी किया है जैसा कि तालीम के बारे में जैसा कि स्पोर्ट के बारे में हमारे किलाडी आई पेल में किल रहे हैं बिग बोश में केले और इस कोशिश कर रही हैं यानि उनका यही कहना है कि हम कोशिश कर रहे हैं कि ज्यादा से हमलात का हम उनका जो यानि उसकी राह में रुकावट आ जाए और उसका हम की सुकों को ना चोड़े कि हमारे को या हमारे मिलत को कोई तावान पहुंचे पर एक नॉर्मल सी बात है जहां जहां जंग हो रही हो तो ऐसे ब्लास्ट होते हैं। पंजाब दियाँ खबरा देलेई बीबीसी डाट कॉम स्लैश पंजाबी दियाँ तानवाद